छठा सुनहरा गोल्डन अमर अमत ना मरने वाला समण संघ का नियम। ये नियम हमारा बहुत शानदार नियम है कि पंजीकरण कभी नहीं। आपने सुना होगा कि इसका जो अस्थि पंजर है वो बिखर गया, निकल गया। <clears throat> फिर आपने एक नॉवेल, एक उपन्यास पर बना हुआ सीरियल भी देखा होगा, पिंजर। अस्थि पिंजर को पाली में बोलते हैं अट्ठी पिंजर। अट्ठी माने हड्डी, हड्डी का पिंजर यानी हड्डी का ढांचा। फिर आपने देखा होगा कि तोते को पिंजड़े में कैद करते हैं, कुछ पिंजड़ा बोलते हैं, कुछ पिंजरा बोलते हैं। तो हड्डियों की अंदर जो कैद है या जो पिंजरे के अंदर कैद है, वो दोनों पिंजर और पिंजड़ा एक ही बात है पाली के लिए। जो पिंजड़ा शब्द है, जो पिंजर शब्द है, वो पिंजर से ही बना है और इसी से पिंजड़ा बना है, हड्डियों के ढांचे से। और कमाल की बात यह है कि जो पंजी शब्द है उससे ये शब्द बना है, यानी पंजी का जो मतलब है वो होता है कैद, वो होता है पिंजरा। पंजी से पिंजरा बना है। तो पंजीकरण करना यानी कि पिंजराकरण करना, कैद में करना, यानी किसी चीज को जो पसलियां हैं उनके बीच में कैद करना, दबाना। क्योंकि बहुत पुराने समय में जब ना लोहा था, ना सोना था, ना तांबा था, यानी धातु नहीं थी, उस समय जब जानवर कहीं मर जाते थे या मनुष्य कहीं मर जाते थे तो दो तरह के शमशान होते थे, कच्चे और पक्के। कच्चे वाले शमशानों में ऐसे ही डाल दिया करते थे ताकि जानवर खा लें, और पक्के वाले शमशानों में जलाया करते थे। तो कच्चे वाले जो शमशानों में जानवर और मनुष्य पड़े रहते थे, उनके जो पिंजर हैं वो बिखरे रहते थे। अस्थि पिंजर बोलते थे, हड्डी पिंजर बोलते थे, अट्ठी पिंजर। वहीं से ये शब्द आया कि अगर किसी को कब्जे में करना हो, किसी को कैद करना हो या तोते को पालना हो तो उसको पिंजड़ा बोलते हैं, उसका पंजीकरण कर देते हैं, उसका पंजी कर देते हैं। उसका पंजीकरण हो गया तो वो कैद हो गया।
तो बेसिकली जो पंजीकरण शब्द है वो किसी चीज को बांधने में, किसी चीज को कैद करने में और किसी चीज को बाँध कर रखने के लिए इस्तेमाल होता है। वहाँ से पंजीकरण बना है। और पंजीकरण को उर्दू के अंदर बोलते हैं दर्ज या दर्जा, यानी कोई खबर दर्ज कर दी या बोलते हैं कि हमारी एफआईआर दर्ज कर दो तो वो दर्ज होती है। और इंग्लिश में बोलते हैं इसको registration, रजिस्टर्ड, यानी कि रजिस्टर के अंदर, क्योंकि उस समय तक कागज आ गया और पेन आ गया तो उसको बोलते हैं रजिस्टर्ड, यानी रजिस्ट्री के अंदर हो गया, दर्ज हो गया। मकानों के जो लोग अपने पेपर कराते हैं तो कहते हैं हमारी रजिस्ट्री हो गई या नहीं हुई, यानी रजिस्टर में दर्ज हुआ नहीं हुआ। तो बेसिकली जो पंजीकरण है, जो registration है या जो दर्जा है, वो क्यों कराते हैं? वो इसलिए कराते हैं कि जब भी कोई जगह या कोई वस्तु या कोई नाम अगर उसकी किसी से मान्यता लेनी हो तो मान्यता लेने के लिए हम उसको कहते हैं कि हमारा पंजीकरण कर दो, हमारा registration कर दो, ताकि हमें मान्यता मिल जाए और हम हमेशा दूसरे से अपनी वस्तु, अपने आप की या अपनी जगह की मान्यता लेते हैं। उसको बोलते हैं पंजीकरण। तो पंजीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ी? पंजीकरण की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि लोग किसी वस्तु का या किसी जगह का या अपना खुद का जो अधिकार है, जो मालिकाना हक है, वो पूरी दुनिया की निगाह में बताना चाहते हैं कि इसके मालिक हम हैं और ये हमारे मालिकाना हक में है। तो वहाँ वो डिक्लेरेशन होता है, जब रजिस्टर्ड होता है या पंजीकरण होता है या वो दर्ज हो जाता है तो ऑथेंटिक होता है, एक सिस्टम बना हुआ है कि ये चीज, ये वस्तु या ये व्यक्ति इस के लिए दर्ज हो गया, अब ये चीज इसकी है और ये अनाउंसमेंट हो जाती है। लोग अपनी शादी करते हैं, उस घटना को दर्ज कराते हैं। आज के समय कोर्ट मैरिज होती है, रजिस्टर में दर्ज होती है, कहते हैं रजिस्टर्ड मैरिज है, कोर्ट मैरिज है, तो वहाँ से पंजीकरण का शब्द आता है और पंजीकरण का अर्थ आता है। तो जब लोग दर्ज कराते हैं तो दर्ज कराने के लिए जो व्यक्तिगत चीज है, जो किसी की इंडिविजुअल है, जो किसी की प्राइवेट है, जो किसी की अपनी है, जो एक व्यक्ति की है या एक परिवार की है, तो जब वो दर्ज कराता है तो वो उसकी हो जाती है, उसके परिवार की हो जाती है। तो व्यक्तिगत दर्ज हो गई चीज, वो रजिस्टर्ड हो गई, वो पंजीकृत हो गई। पर समाज की चीज को कैसे दर्ज कराओगे और समाज की चीज को कौन दर्ज कराएगा? तो सामाजिक चीजों का दर्ज कराना या सामाजिक चीजों का पंजीकरण या सामाजिक चीजों का registration कैसे होगा, उसका मालिक कौन होगा? तो सामाजिक चीजों का अगर registration कराओगे तो सामाजिक चीजों का registration में सामाजिक ही, समाज ही उसका मालिक होगा। तो नियम यह है कि जिसकी चीज है उसी के नाम से दर्ज होगी, पर यहां घपला हो गया।
या घपला ये हो गया कि जो registration बनाया गया था व्यक्तिगत रूप से, लोगों ने उसको सामाजिक रूप से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और गड़बड़ ये हुई कि सामाजिक चीजों का registration करा के, पंजीकरण करा के व्यक्ति मालिक बन गया, यानी नियम टूट गया पंजीकरण का। व्यक्ति अपनी चीज का पंजीकरण कराए, आप मकान खरीदो, आप दुकान खरीदो, आप कार खरीदो, आप पैसा खरीदो, आप बैंक में पैसा डालो, आप अपना वोटर लिस्ट में नाम नाम दर्ज कराओ, आप कुछ भी कराओ, कोई भी चीज दर्ज कराओ, वो आपकी अपनी है, आप उसके मालिकाना हक है। पर समाज की चीज को आप दर्ज करा रहे हो और व्यक्ति के नाम से करा रहे हो, समाज के नाम से नहीं करा रहे हो, ये घपला है। और समाज की चीज समाज के नाम से दर्ज हो नहीं सकती, क्योंकि ऐसा कोई सिस्टम नहीं है पूरी दुनिया में जब सभी लोगों की सामूहिक चीज को सभी लोगों के नाम दर्ज हो जाए, क्योंकि लोग ही दर्ज करने वाले हैं और लोग ही लोगों की चीज है और लोगों के लिए है, तो सामाजिक चीजें दर्ज नहीं होती। तो जब सामाजिक चीजें लोगों ने अपने व्यक्तिगत नाम से दर्ज करा ली तो पंजीकरण का सिस्टम फेल हो गया, तो पंजीकरण में करप्शन हो गई, तो पंजीकरण में व्यभिचार हो गया, तो पंजीकरण या registration या दर्ज वो जो भी था वो सब बेकार हो गया और उसका नुकसान हो गया। इस पंजीकरण का खेल इतना ज्यादा लोगों ने चलाया कि लोगों ने सामाजिक संगठन बनाए और सामाजिक संगठन बना के लोगों को यकीन दिलाने के लिए कि देखो ये सामाजिक संगठन है और ये समाज के हैं और हम इसका registration करा रहे हैं। पर अर्थ तो इसका उल्टा है। अगर सामाजिक संगठन है और समाज के नाम से दर्ज करा रहे हैं तो फिर समाज के लिए दर्ज होना चाहिए, व्यक्ति के नाम से क्यों दर्ज है? मालिकाना हक तो व्यक्ति का है। एक व्यक्ति, दो व्यक्ति, चार व्यक्ति गुट बना के गए और उन्होंने एक registration करा लिया और registration का नियम भी बना लिया, कानून भी बना लिया और सामाजिक प्रॉपर्टी को, सामाजिक चीज को, समाज को पूरे को अपने नाम से दर्ज करा लाए और उसके मालिक बन गए, चार छह लोग उसके मालिक बन गए और उसकी देखा देखी बहुत सारे लोग ऐसे मालिक बन गए। ऐसे ही सरकारी कर्मचारियों के संगठन दर्ज हुए। तो ये जो दर्जा चलता है, जो लोग दर्ज कराते हैं, registration कराते हैं, इसका पर्पज हो गया। क्यों कराते हो भाई? सामाजिक प्रॉपर्टी अपने नाम से दर्ज क्यों कराते हो? लोगों ने जो धम्म है, जो कभी दर्ज नहीं होना चाहिए, जो कभी रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए, जिसका कभी पंजीकरण नहीं होना चाहिए, धम्म का भी पंजीकरण करा लिया, धम्म का भी registration करा लिया और लोग उसके मालिक बन बैठे और हजारों मालिक बन, बन, बन बैठे। राजनीतिक चीजों का पंजीकरण समझ में आता है, एनजीओ का पंजीकरण registration समझ में आता है, जो ट्रस्ट है उनका registration समझ में आता है, सरकारी कर्मचारियों का registration समझ में आता है, राजनीतिक लोगों का क्यों? क्योंकि राजनीतिक लोग कुछ डिमांड करते हैं, कुछ मांगते हैं, कुछ उनको राइट चाहिए, कुछ अधिकार चाहिए गवर्नमेंट से। तो सरकार का नियम है कि अगर सरकार में आना है और सरकार के लिए काम करना है या सरकार में कोई अधिकार चाहिए या सरकार में कोई पद पोस्ट चाहिए तो आपको सरकारी नियम मानने पड़ेंगे और राजनीतिक चुनाव का सरकारी नियम है कि आपको पहले पंजीकरण कराना पड़ेगा तो राजनीतिक पार्टियों का पंजीकरण होता है, जायज़ है, चलेगा। जो एनजीओ हैं और जो फाउंडेशन है, ट्रस्ट है, वो सरकार से अनुदान लेती हैं, पैसा लेती हैं। तो पैसा लेंगी, अनुदान लेंगी, खाता खुलवाएँगी तो उनका registration जायज़ है, उनको registration कराना चाहिए। वो बिना registration के चल नहीं सकती क्योंकि उनको पैसा चाहिए, उनको कोई मान्यता चाहिए। जो सरकारी कर्मचारियों के संगठन है उनका registration जायज़ है, क्योंकि सरकारी कर्मचारी गवर्नमेंट से डिमांड करते हैं, मांगते हैं, उनको एक लेटर लिखना होता है। वो लेटर लिखते हैं, उस पर वो अपनी संस्था का नाम लिखते हैं और अपनी पहचान के लिए गारंटी लिखते हैं कि हमने गवर्नमेंट से भी इसकी इंफॉर्मेशन देके इसको रजिस्टर करा रखा है। तो वो सहायता मांगते हैं, कुछ ना कुछ मांगते हैं, तो वो जायज़ है, वो चलता है। संगठनों को भी शायद अनुदान चाहिए, संगठनों को एमएलए एमपी से पैसा चाहिए या कहीं ना कुछ ना चाहिए या बैंक के अकाउंट चाहिए लोगों से पैसा लेने के लिए। इसलिए जो सामाजिक संगठन है वो भी रजिस्टर्ड कराते हैं ये गारंटी देने के लिए कि हमारा बैंक में अकाउंट खुल जाए ताकि लोगों से पैसा आए, उनको भी चाहिए। और जो धर्म के लोग हैं उन्हें क्या चाहिए, पर वो भी इस लाइन में लग गए, उन्होंने भी अपने अपने रजिस्टर्ड करा लिए और उस मान्यता में आ गए और अपने आप को बहुत छोटा कर लिया। जो बुद्ध, जो उनके भिक्खु कभी राजा के आगे झुके नहीं, कभी राजा के दरबार में घुटने नहीं टेके, कभी राजा के दरबार में गए नहीं, और राजा हमेशा उनके दरबार में आया, उनके सामने बैठा, उनको नमस्ते किया। और धम्म गुरु का, धम्म का जो रुतबा सबसे बड़ा होता है, इससे बड़ी कोई जानकारी नहीं, जानकारी को सलाम है। वो उनके अनुयायी आज के भिक्खु राजाओं से भीख मांगने के लिए अपने अपने बैंक अकाउंट खोलते हैं और खुद पदाधिकारी बन गए, जबकि पदाधिकारी का नियम नहीं है, और रजिस्टर करा के लिखते हैं कि हमारा संगठन भिक्खु संघ का रजिस्टर्ड है। ये भी चलेगा क्योंकि कुछ लेना है तो आपने कराना पड़ेगा। पर संघ क्यों रजिस्टर्ड होगा? संघ को क्यों रजिस्टर्ड कराना चाहिए? संघ क्या चाहता है? संघ की कौन सी डिमांड है? राजनीति में संघ जाएगा नहीं तो कॉलम खत्म हो गया राजनीति का। जब राजनीति में जाना ही नहीं है तो किसी के हाथ जोड़ने नहीं है, तो राजनीति में जाएगा नहीं तो रजिस्टर कराने की आवश्यकता नहीं। पैसा किसी से लेगा नहीं तो अकाउंट नहीं खोलेगा, तो अकाउंट नहीं खोलेगा तो registration क्यों क्यों कराना है? सरकार के आगे जाके कभी खड़ा नहीं होगा, सरकार के आगे हाथ नहीं जोड़ेगा, सरकार के आगे घुटने नहीं टेकेगा। जब संघ सरकार से कुछ मांगेगा ही नहीं और सरकार के आगे हाथ ही नहीं जोड़ेगा तो कोई पत्र भी नहीं लिखेगा, और जब कोई लेटर नहीं लिखेगा तो लेटर हेड की क्या आवश्यकता है, तो क्या जरूरत है, तो क्यों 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 करेगा रजिस्टर्ड? इसलिए दुनिया का कोई भी संघ रजिस्टर्ड नहीं हुआ, कोई भी संघ। ये संघों के नियम पे अगर चलोगे तो registration की आवश्यकता नहीं है। पर अगर किसी ने संघ को रजिस्टर्ड करा लिया फिर वो संघ नहीं है, फिर वो संगठन हो गया, संस्था हो गई, एनजीओ हो गया, वो ट्रस्ट हो गया, वो कुछ भी हो सकता है, पर वो संघ नहीं है। इसलिए संघों के registration पुराने समय राजा के दरबार में भी नहीं हुए। संघों के registration कभी कोई सोच नहीं सकता।
यही प्रणाली चली और इसी प्रणाली को लेके साहब Kanshiram ने दोबारा से आरंभ किया, स्टार्ट किया। उनका टेक्निक अच्छी थी। हमें नहीं पता कि उन्होंने संघ को पढ़ा या नहीं पढ़ा, पर जो भी व्यक्ति सच्चे मन से, अच्छे मन से और अपने महापुरुषों को समझते हुए काम करेगा, कोई भी, चाहे वो महापुरुषों की किताब पढ़े या ना पढ़े, चाहे महापुरुषों कोई ग्रंथ पढ़े या ना पढ़े, चाहे बेशक वो उल्टा पढ़ ले कहीं, पर अगर सच्चा काम करेगा और सच्ची नीयत से करेगा तो उसके अंदर से संघ निकल के आ जाएगा। और जब संघ निकल के आ जाएगा तो नियम खुद ब खुद अपने आप आएँगे, बोलेंगे। यहाँ एक सौ उनहत्तर संघी बैठे हुए हैं, वो जानते हैं इस बात को, पिछले दो साल से वो समझ रहे हैं कि नियम कैसे अपने आप निकलते हैं। और अब तो बहुत सारे नियम अपने आप निकल के आने लगे हैं, क्योंकि सारे संघी होते जा रहे हैं, पूरे भारत में संघी होते जा रहे हैं। तो वो नियम जब खुद ब खुद निकलते हैं तो उनको निकालने की आवश्यकता होती नहीं। तो क्या होता है, जो संघ पुराना चलता है और जो संघ चलता है और जो संविधान के अंदर भी संघ है और जो भिक्षुओं के अंदर भी संघ है और जो कोई व्यक्ति संघ की बात करेगा, वो सारे नियम एक से होंगे, सारे नियम एक से होंगे, उनमें एक भी नियम अंतर नहीं होगा। बस शब्द बदल सकते हैं, अंग्रेजी का आ सकता है, उर्दू का आ सकता है, अरबी का आ सकता है। तो साहब Kanshiram को पता नहीं, मैं कह नहीं सकता क्योंकि कभी मैंने पढ़ा नहीं, हो भी सकती है जानकारी थोड़ी बहुत, हो सकता ना भी हो, पर उन्होंने काम संघ के आधार पर ही किया और कहा कि अब हम bamcef बनाएँगे, नाम अलग है, पर उसका registration नहीं कराएँगे, हमको उसके registration कराने की आवश्यकता नहीं, हम पैसा लेंगे पर पैसा लेके हाथ के हाथ खत्म कर देंगे, अकाउंट बाद में registration के बाद में खुला है। उन्होंने नीति बनाई कि वो जैसे जैसे काम करते जाएँगे वैसे वैसे नियम बनते जाएँगे, वैसे ही बना रहे थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी, पर कुछ लोगों ने संघ की आइडियोलॉजी को या bamcef की आइडियोलॉजी को समझने में असफलता पाई, समझ नहीं पाए। अपने पद में, पोस्ट में, मंच में, माला में, माइक में, या इनसिक्योरिटी होती है आदमी को, और या बेवकूफी भी होती है। इनसिक्योरिटी ये होती है कि अरे हमारा क्या होगा, ये आदमी तो नेता बन गया। और बेवकूफी ये होती है कि वो संघ को बिना समझे ये दावा करता है कि मैं संघ को समझ गया और हरकत संगठन जैसी करता है संघ में रह के, इसे बेवकूफी बोलते हैं। काम करेगा संघ में, दावा करेगा कि मैं संघी हो गया, पर संघ का एबीसीडी नहीं जानता, हरकत करेगा सारी संगठन वाली, तो अनजाने में है। तो कुछ लोगों ने उसको तोड़ दिया और तोड़ने के बाद सबसे पहला काम क्या किया, उसका पंजीकरण करा दिया, bamcef का पंजीकरण करा दिया। और उसको देखा देखी बहुत लोगों ने पंजीकरण करा दिए। नाम अलग अलग है, किसी ने बहुजन, किसी ने bamcef, किसी ने मूल निवासी, किसी ने अर्जक, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ। बहुत सारे संघ और बहुत सारे बहुजन चलते हैं आजकल।
सबके registration हुए। और जितने संगठन हैं, चाहे वो धर्म के संगठन हैं, चाहे वो मठ हैं, क्योंकि भिक्खु भी चंदा लेते हैं, उन्होंने जमीनें खरीदी हैं तो उनको registration नंबर चाहिए, उनको रजिस्टर्ड बॉडी चाहिए, उन्होंने मठ बनाए हैं, चाहे वो लड़कों के दलबल हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारी हैं, चाहे कोई भी है, सबने registration कराए। और इतने registration कराए कि registration रजिस्ट्रार ऑफिस भर गया। हमारे ही संगठनों से रजिस्ट्रार ऑफिस भर गया। उनके सारे मिला के चार लाख हैं और हमारे अकेले के थोड़े से लोगों के उनतीस लाख हैं, जो एक्टिव लोग हैं उनकी बात कर रहा हूं। वैसे तो 120 करोड़ लोग हैं। तो किसी भी डिस्ट्रिक्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में चले जाओ, सारे वही मिलेंगे आपको। महापुरुषों के जय भीम, नमो बुद्धाय, फलाना संघ, ये संघ, सम्राट ashok, ज्योतिबा फुले, दुनिया भर के सारे समणों के महापुरुष और उनके संघ मिलेंगे और सब रजिस्टर्ड हैं। और रजिस्टर्ड की लोग ऐसे गारंटी देते हैं ऊपर लिख के registration नंबर फलाना फलाना, जैसे सिगरेट के डिब्बे पे लिखी हो आईएसआई, जैसे ब्रेड पे लिखा हो आईएसआई, जैसे दूध पे लिखा हो आईएसआई, यानी कि ब्रांडेड है और ये गवर्नमेंट ने सर्टिफाइड किया हुआ है, ऐसे उसको शो करते हैं। अपना बैनर बनाएंगे तो सबसे पहले अपनी गारंटी देंगे कि देखो सरकार ने हमको मान्यता दे रखी है और ये हमारा नंबर है। पर उनतीस लाख संगठन रजिस्टर्ड, सारे रजिस्टर, अगर रजिस्टर्ड संगठनों से भला होना होता, पंजीकृत संगठनों से भला होना होता, तो सारे अधिकार बढ़ गए होते, संविधान में जो अधिकार रह गए वो भी आगे होते, और हमको यहाँ एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ती, यहाँ मत्थाखोरी नहीं करनी पड़ती, और किसी भी हालत में सारे लोगों को अब तक रोजगार और सब चीजें मिल चुकी होती। पर अधिकार तो सारे चले गए, चीजें तो सारी चली गई, सब लोगों के रजिस्टर्ड संगठन थे, फिर भी चीजें चली गई। इसका मतलब रजिस्टर्ड कराने में कोई जादू वादू नहीं है, पंजीकरण कराने से कुछ होता हाता नहीं है। आप अगर अपना नाम दर्ज करा लो सोसाइटी एक्ट के अंदर तो उससे कुछ नहीं भला होने वाला। तो इससे भला तो वही था जो साहब Kanshiram जी ने अनरजिस्टर्ड किया, कम से कम काम तो बढ़िया चलता था। पर जिनके संघ रजिस्टर्ड नहीं है वो तो मालिक है, वो तो पूरी दुनिया में राज कर रहे हैं, उनके बच्चे तो मौज कर रहे हैं, और वो तो शान से नहीं लिखते, बल्कि संघ अपना प्रचार भी नहीं करते। हमें तो फिर भी प्रचार करना पड़ रहा है क्योंकि हमें पुराना संघ बताना पड़ रहा है और लोगों तक जाना पड़ रहा है, और हमारे पास समय की कमी है, हमारे लोग अधिकतर थक गए हैं, बूढ़े हो गए हैं, इसलिए कुछ जोश आना चाहिए, तो ज़्यादा भाग दौड़ करनी पड़ रही है। पर संघ तो चुपचाप काम करते हैं, हमें फिर भी शोर मचा के काम करना पड़ रहा है, प्रचार प्रसार में काम करना है, पर करने की मजबूरी है। पर संघ ऐसा करते नहीं है, संघ शांति से काम करते हैं और चुपचाप बहुत काम कर जाते हैं। पर वो स्टेज भी आएगी कि जब हम चुपचाप काम करेंगे और शोर मचाने की आवश्यकता नहीं, पर पहले संघ इतना मजबूत हो जाए, लोग इतने इकट्ठे हो जाएं कि हम चुपचाप काम करने की श्रेणी में आ जाएं। अभी हम वहां हैं नहीं, इसलिए हमको वीडियो बनानी पड़ रही है, इसलिए हमको डेली बैठना पड़ रहा है, इसलिए हमको पोस्टर डाल लगाने पड़ रहे हैं, इसलिए हमको समणग्रंथ बांटना पड़ रहा है, इसलिए हमको कैलेंडर बांटने पड़ रहे हैं, इसलिए हमें स्टिकर लगाने पड़ रहे हैं।
पर ये धीरे धीरे काम उसी रूप में आ जाएगा जैसे पहले संघ में आता था, जैसे भिक्खु संघ चुपचाप अपना काम करता था वैसे ही आ जाएगा। तो रजिस्टर्ड होने से कोई चमत्कार नहीं होता, ये बात क्लियर हो गई। और अनरजिस्टर्ड होने से, यानी बिना पंजीकरण होने से चमत्कार होना है, ये बात भी तय हो गई, इसमें कोई शक नहीं है। इसलिए रजिस्टर्ड कराने की कोई आवश्यकता कहीं पड़ती नहीं, क्योंकि अगर आपने registration करा लिया तो इसके बहुत दुखद परिणाम होंगे। जो व्यक्ति खुद संगठन बनाते हैं, दो चार व्यक्ति होते हैं, वो अपने रिश्तेदारों को, यारों प्यारों को, दोस्तों को उसमें रख लेते हैं और रजिस्टर करा लेते हैं। रजिस्टर कराने के बाद बॉडी अपने पास रखते हैं, या पहले से रजिस्टर चल रहा हो तो उसके अपने आप को आजीवन अध्यक्ष उसमें घोषित करा लेते हैं, किसी को नहीं पता चलता। वो कैशियर भी अपना रखते हैं, कितना पैसा कहाँ खर्च हुआ, कैसे खर्च हुआ, कोई हिसाब नहीं देता, वो पैसे कहाँ जाते हैं, वो लेते सबसे हैं पर जाता कहाँ है इसका कोई हिसाब बताता नहीं। रजिस्टर्ड बॉडी हमेशा टूटती है। रजिस्टर्ड बॉडी जो भी बनेगी, रजिस्टर्ड संस्था जो जो बनेगी, उसकी गारंटी है कि वो टूटेगी। क्यों टूटेगी? क्योंकि उसकी नींव ही मालिकाना हक पे रखी हुई है, और मालिक जब बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है कि उनमें झगड़ा होगा। इसलिए रजिस्टर्ड बॉडी हमेशा टूटती है। bamcef पहली बार तोड़ी इसलिए क्योंकि उनको लालच आए, पर उन्होंने काम पक्का करने के लिए रजिस्टर्ड कराई कि अब हम काम पक्का कराते हैं, क्योंकि खुद तोड़ के लाए थे तो डर रहता था कि भाई हम तोड़ के लाए तो हमारी ना टूट जाए, इसलिए रजिस्टर्ड कराई, पर वो रजिस्टर्ड भी टूट गई, फिर रजिस्टर्ड कराई, फिर टूट गई। इसलिए रजिस्टर्ड बॉडी हमेशा टूटे ही की टूटेगी, उसके टुकड़े होंगे ही होंगे, क्योंकि उसकी नीयत अच्छी नहीं होती है। उसके अंदर मालिकाना हक का और संस्थापक अध्यक्ष का जो रुतबा होता है उसको कोई खोना नहीं चाहता। और ऊपर से जो चंदे का पैसा आता है वो तो कमाल है। जिन लोगों ने चंदे के पैसे में दावत उड़ाई है, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से होटल में ऐश की है, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से गाड़ी में पेट्रोल भरवाया है, गाड़ियां खरीदी हैं, जो लोग चंदे के पैसे से जहाज में उड़ते हैं, जो लोग चंदे के पैसे से एसी खरीद के अपने घर में लगाते हैं, जो लोग चंदे के पैसे से प्रॉपर्टियां खरीदते हैं, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से अपनी घरों में एफडी करा ली अपनी, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से अपने बच्चों की शादियां कर दी, जिन लोगों ने चंदे के पैसे से अपनी पार्टियां बना ली, अपने रिटायरमेंट कर लिए, जिन जिन लोगों ने चंदे के पैसे से अपने रुतबे बना लिए, अपने घर बना लिए, जो चंदे के पैसे से ने, नेता बनने के लिए पूरे देश में घूमते रहते हैं, जहाज के टिकट उन्हें मिलते रहते हैं, वो लोग नहीं मानने वाले। वो क्यों मानेंगे? बहुत बढ़िया धंधा है, इससे अच्छा कोई बेरोजगार को धंधा नहीं है। कोई भी संगठन खोल लो, उसको रजिस्टर करा लो, रसीद छपवा लो, पैसा बैंक में आता है उसका हिसाब दे दो, पर खर्च कहाँ होता है उसका हिसाब देने की जरूरत ही नहीं है। ये काम होता है। जो रजिस्टर्ड बॉडी है उसमें पद होते हैं।
उसमें पोस्ट होती हैं, वो पहले दिन से होती हैं, क्योंकि जब रजिस्ट्रार एक्ट के यहाँ जाते हैं, रजिस्ट्रार के यहाँ जाते हैं, तो वो कम से कम सात या नौ पद लेता है, पोस्ट लेता है आपसे। उसमें आपको एक प्रधान बनाना होगा, एक जनरल सेक्रेटरी बनाना होगा, एक कैशियर, ये तीन पद तो कम से कम होते हैं। उसके बाद में एग्जीक्यूटिव बॉडी के मेंबर हैं, वो सब बनाने होते हैं। सात या नौ लोगों की कंपलसरी मेंबरशिप होनी चाहिए उसमें सारे मिला के। तो वो जो पद मिलते हैं वो मालिकाना हक का बंटवारा होते हैं। प्रधान के पास बड़ा अधिकार है, उसको बड़ा हिस्सा मिलता है। जनरल सेक्रेटरी को थोड़ा कम हिस्सा मिलता है, जैसा उसने संविधान में लिखा। कैशियर को थोड़ा कम हिस्सा मिलता है, जो सचिव वगैरह बनते हैं उनको थोड़ा कम मिलता है। तो क्या होता है, जब भी वो संस्था थोड़ी बढ़ती है, उसमें कोई झगड़ा कराता है, कोई गवर्नमेंट झगड़ा कराता है या गवर्नमेंट झगड़ा कराती है, एडमिनिस्ट्रेटर झगड़ा कराता है, तो उसके किसी आदमी को तोड़ते हैं जो पदाधिकारी होता है। प्रधान को तोड़ेंगे या जनरल सेक्रेटरी को तोड़ेंगे या कैशियर को तोड़ेंगे या सचिव को तोड़ेंगे, और उससे कहते तू आजा, तो हमारी बात मान, और वो वहाँ से चला आता है क्योंकि उसके पास पद है। उस पद के दम पर वो अपनी पोजीशन को देता है और उसका पैसा लेता है। तो जितने भी राजनीतिक संगठन है, जितने भी सामाजिक संगठन है, उनमें जो तोड़फोड़ होती है वो पदाधिकारियों के बीच होती है, जो रजिस्टर्ड है, जिनका पंजीकरण है। कभी भी आम आदमी के बीच तोड़फोड़ नहीं होती। आम आदमी तो वैसे ही पिस जाते हैं चक्की में, जैसे गेहूँ के साथ में घुन पिस जाता है। उन्हें बेचारों को पता ही नहीं कि उनका नेता कहीं बिक गया, टूट गया, फूट गया, चला गया, और वो नेता भड़काता है और आम आदमियों के दो टुकड़े कर लेता है, कुछ अपनी तरफ कर लेता है, कुछ उधर रह जाते हैं। उन्हें पता ही नहीं क्या हुआ क्या नहीं उनके साथ। तो पद नहीं होगा तो टूट के जाओ, क्या कर लेगा कोई? अगर कोई पद नहीं है तो क्या करेगा? इसलिए वो टूटते हैं। तो कैशियर भाग जाता है पैसा लेके, या वो खर्च कर लेता है अनाप शनाप, और कैशियर दुनिया भर का हिसाब जानता है कि प्रधान को कब पैसा दिया था और जनरल सेक्रेटरी को कब पैसा दिया, और इसके घर में कब मोटरसाइकिल आई थी और इसके घर में कब कार आई थी, और ये वाली कार तो संस्था की थी जो इसके घर में चल रही है, और ये जो घर खरीदा है इसकी तो जमीन संस्था के नाम से ली गई है, फिर बाद में रजिस्ट्री हुई है। और जिनके नाम रजिस्ट्री होती है, जो पंजीकरण कराते हैं अपने संगठनों का, वो फिर वारिसाना हक भी अपने ही परिवार को दे जाते हैं, अपने परिवार को सेटल करते हैं और उसी में उसको वारिसाना हक दे जाते हैं। ये पंजीकरण के सबसे बड़े नुकसान हैं। पंजीकृत कोई भी संगठन या कोई भी संस्था या कोई भी राजनीतिक पार्टी की आयु ज्यादा नहीं होती, उसकी उम्र ज्यादा नहीं होती, क्योंकि जो मालिक होते हैं जब वो बूढ़े होते हैं तो उनको चिंता हो जाती है उनके बच्चों का क्या होगा। फिर उनको कोई समाज वमाज संगठन वंगठन संस्था वंस्था नहीं दिखाई देती, उनको बच्चे दिखाई देते हैं। बच्चों का धर्म पहले निभाना है।
तो वो बाट बंटवारा कर लेते हैं। जो संस्था बनाई है उसका पैसा, उसकी ज़मीन, उसका ये सब बंटवारा कर लेते हैं और मिशन मूवमेंट छोड़ देते हैं। ऐसे हज़ारों केस है, हज़ारों। जहाँ भी समाज ने पैसे देने की गलती करी और रजिस्टर्ड बॉडियों ने कोई ज़मीन जायदाद खरीदी, फिर वो आखिरी है, फिर वो आगे काम नहीं करती। चाहे वो Ambedkar भवन है, चाहे कोई बुद्ध विहार है, चाहे कोई ज़मीन है, देख सकते हैं इसके उदाहरण। बाबा साहब के बनाए हुए कॉलेजों के उदाहरण देख सकते हैं, बाबा साहब के बनाए हुए जो इंस्टीट्यूट थे उनके उदाहरण देख सकते हैं, बाबा साहब ने जो वेलफेयर एसोसिएशन बनाई है उनके उदाहरण दे देख सकते हैं, और बाबा साहब ने जो मेहनत की उसका उदाहरण देख सकते हैं, और बुद्ध की जो जमीनें थी या बात सम्राट ashok ने बनाई उसका दे देख सकते हैं। ये लगातार चलता आ रहा है। आजकल का भी देख सकते हैं, कहीं ना कहीं मोहल्ले पड़ोस में मिल जाता है कि उसने वो प्लॉट बेच दिया, उसने वो घर बेच दिया, समाज का था बेच दिया, ये चलता रहता है। क्योंकि पंजीकृत जो सिस्टम है, जो पंजीकृत संस्था है, जब वो पैसा इकट्ठा करके कोई ज़मीन खरीदती है तो सरकार कहती है मालिक का नाम दो, क्योंकि सरकार सामाजिक प्रॉपर्टी को समाज के नाम नहीं रजिस्टर करती। ऐसा कोई सिद्धांत नहीं है हमारे पास, ऐसा कोई नियम नहीं है कि जब हम ये कह सकें कि 120 करोड़ लोगों की संपत्ति 120 करोड़ के नाम ही रजिस्टर कराई जाती। जितनी भी संस्था है वो 120 करोड़ लोगों से पैसे लेती हैं, पर जब registration की बात आती है रजिस्ट्रार के यहाँ, तो वो व्यक्ति का नाम देते हैं जिसको कहते हैं सिग्नेटरी अथॉरिटी है। वो होता सिग्नेटरी अथॉरिटी है, पर वो सिग्नेट सिग्नेटरी अथॉरिटी कब परमानेंट अथॉरिटी बदल जाता है लोगों को नहीं पता चलता। वो सिर्फ़ एक लाइन बदलते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन में कि इसके संस्थापक अध्यक्ष ये हैं और यही फैसला करेंगे और इनके वारिस ये हैं, बस। उसके बाद लोग मायूस हो जाते हैं और भग जाते हैं और फिर दलाल मिल मिला के उस ज़मीन को बेच लेते हैं, औने पौने दामों में बिक जाती। सबका यही हाल होता है। तो पंजीकरण का फ़ायदा नहीं है, पंजीकरण का हमारे लिए नुकसान है और ये नुकसान हम शुरू से देख रहे हैं। पर संघ में पंजीकरण नहीं हुआ। बुद्ध ने अपने भिक्खु संघ का कोई registration नहीं कराया, वो खुद भी उसके मालिक नहीं थे, उन्होंने अपना परिवार भी खत्म कर दिया और आनंद को भी कह के मरे, आनंद आखिरी भिक्खु मत बन जाना। आखिरी भिक्खु मतलब कभी इसके सारे मालिक बन जाओ और भिक्खु ना बनाओ। ये समाज की प्रॉपर्टी है तो बनाते रहना चलते रहना, बनाते रहना चलते रहना, ये काम ऐसे ही चलता रहेगा। बिहार मिला उनको, कई बिहार मिले जो उनको दान में मिले, पर वो बिहार के मालिक नहीं थे। वो बिहार में रहते थे, इस्तेमाल करते थे। जब वो सारे खत्म हो गए, बिहार भी खत्म हो गया, पर मालिक नहीं थे उसके। वैसा ही सिस्टम सरकारों का होता है। सरकार की जितनी भी ज़मीन और जितनी प्रॉपर्टी और जितने भी महकमे होते हैं सरकार के, वो पब्लिक के होते हैं। By the public, for the public, of the public. Public के पैसे से बनते हैं। जो बैंकों में पैसा जमा होता है वो पब्लिक का पैसा जमा होता है। सरकार जो प्रॉपर्टी बनाती है वो सरकार के नाम से बनाती है, वो व्यक्ति के नाम से नहीं बनाती। उसका ऑफिसर सिग्नेटरी अथॉरिटी होता है, पर ऑफिसर टेम्परेरी होता है और ऑफिसर अपने नाम कर नहीं सकता।
तो सरकारी सिस्टम है या भिक्खु का सिस्टम है या पुराना समण का सिस्टम है, ये सारे सिस्टम ये बताते हैं कि अगर पंजीकरण होना है तो समाज की प्रॉपर्टी का समाज के नाम होना चाहिए, जिसकी व्यवस्था बाबा साहब ने संविधान में की। पर समाज की प्रॉपर्टी का अगर व्यक्तिगत नाम से होता है तो पंजीकरण जहर हो जाता है। पर संघों के पंजीकरण नहीं होते कभी। आज तक की हिस्ट्री में किसी भी संघ का पंजीकरण नहीं होता और हो नहीं सकता, क्योंकि संघ इन सब चीजों से परे होते हैं। वो ना पैसा इकट्ठा करते हैं, ना जमीन इकट्ठा करते हैं, वो आइडियोलॉजी होती है उनकी और वो लोग इकट्ठा करते हैं। दुनिया के सारे संघों ने आदमी इकट्ठे किए हैं, पैसा बाद में आया है, सरकारें बाद में बनी है, आइडियोलॉजी का जो क्रियान्वयन परिणाम है वो बाद में आया है, पहले लोग इकट्ठे हुए हैं। ऐसा कोई संघ नहीं है जिसके अंदर लोगों ने पहले पैसा इकट्ठा किया हो या पहले जमीन इकट्ठी की हो या पहले सरकार बनाई हो या पहले सत्ता ली हो। पहले उन्होंने लोग इकट्ठे किए, लोगों ने फैसला किया, लोगों ने अपने अपने काम किए, जो लोगों ने चाहा फिर वो किया, चाहे वो उन्होंने अपना धर्म बढ़ाया, चाहे उन्होंने पैसा बढ़ाया, चाहे उन्होंने सरकार बढ़ाई, चाहे उन्होंने जमीनें बढ़ाई, चाहे उन्होंने सब कुछ बढ़ाया, पर सबसे पहले उन्होंने आदमी बढ़ाए, लोग बढ़ाए। इसलिए लोगों को इकट्ठा करोगे तो सब चीज इकट्ठी हो जाएगी, और लोगों को छोड़ के कुछ भी इकट्ठा करोगे वो सब बर्बाद हो जाएगा। हमारे संगठनों ने लोग इकट्ठे नहीं किए। अगर लोग इकट्ठे करते तो वो टूटते क्यों? वो खुद भी इकट्ठे नहीं हुए। अगर वो खुद भी इकट्ठे हो जाते तो भी बात बन जाती। बस वो दलाली तक सीमित रह गए। और दलाली भी कहाँ कर रहे हैं? अपने लोगों से। चंदा किसका खा रहे हैं? अपने लोगों का। जिनको इकट्ठा करना है, जिनका वेलफेयर करना है, उन्हीं का नुकसान कर रहे हैं। इसलिए संघों के अंदर पंजीकरण नहीं नहीं होते और कभी भी registration नहीं हो सकता। Registration का जो पंजीकरण का काम है वो किसी भी हालत में अगर कोई करता है या इसका नियम लेके आता है तो वो समणघात माना जाएगा। ये पुराना है, इसका प्रस्ताव नहीं आ सकता क्योंकि इसका कोई मालिकाना हक कभी बन नहीं सकता। इसलिए ये जो नियम हमारा है कि हम संघ को कभी भी पिंजरे में नहीं बांध सकते, उसको किसी भी हालत में पिंजरे में कैद नहीं कर सकते। संघ स्वतंत्र विचारों का होता है, संघ सबको स्वतंत्र करता है, सबको आजादी देता है। संघ कभी किसी व्यक्ति पे कोई भी अपनी पर्सनल राय नहीं थोपता, उस पर हमेशा सामूहिक होती है। आपने क्या करना है, क्या खाना है, क्या पीना है, शादी किससे करनी है, भाषा कौन सी बोलनी है, बाल कैसे रखने हैं, मूछ कैसी रखनी है, नहाना कब है, रोना कब है, खाना कब है, पीना कब है, नाचना कब है, जाना कब है, शादी कब करनी है, ये संघ के काम नहीं होते। संघ का काम होता है सारे लोगों को इकट्ठा रहना है, सारे लोगों को इकट्ठे होने के नियम मानने हैं। संघ सिर्फ इकट्ठे होने के नियम देता है, इसके अलावा कोई नियम नहीं देता।
इकट्ठा होने के बाद में सामूहिक रूप से सबके वेलफेयर के लिए नियम पास होने चाहिए और उन नियमों पे चलने के लिए वो खड़ा रहता है, जैसे मिलिट्री पुलिस खड़ी रहती है। जो मिलिट्री पुलिस होती है, उसका मिलिट्री का आदमी अगर कोई गलती करता है तो मिलिट्री पुलिस में उसका केस चलता है, मिलिट्री पुलिस उसको पकड़ के ले जाती है। वैसे ही संघ अपने संघियों की तरफ़ देखभाल करता है, इसने नियम तो नहीं तोड़ा, इसने नियम तोड़ा हो तो उसको दंड मिलेगा। दंड कुछ भी हो सकता है, जो हाउस बैठे पर वो ध्यान रखता है। इसलिए जिन जिन लो, लोगों ने भी पंजीकरण कराए, उन्होंने समाज को खूब जम के धोखा दिया। इतना जम के धोखा दिया कि समाज ने कभी उनसे पूछा भी नहीं कि अगर रजिस्टर्ड ही था और तेरा पक्का काम था तो फिर काम बना क्यों नहीं, और ये इतने सारे registration किस लिए, एक ही तरह के क्यों? संघों के अंदर ये बातें कोई पूछता नहीं, अगर पूछ लेते तो आज ये स्थिति नहीं होती। इसलिए कोई पंजीकरण कहता है, कोई कहता है कि पंजीकरण होना चाहिए, या कई बार लोग आते हैं जो कहते हैं रजिस्टर्ड तो होना चाहिए। आज तक ये नहीं बता पाए वो कि क्यों होना चाहिए। जिस सरकार पे और जिस मान्यता पे जो संघ के पीछे बनती है, यानी सरकारें कभी भी संघ से बड़ी नहीं हो सकती, तो आप अपने संघ का उन मान्यताओं से कैसे registration करा सकते हो जिनको आप खुद बनाते हो? संघ खुद सरकार बनाता है, संघ खुद सारे काम करता है, और आप उन्हीं से जाके मान्यता लोगे। ये तो ठीक ऐसे है जैसे कोई बाप अपने बेटे से जाके अपने बाप होने की मान्यता ले। तो अगर आपको बाप होने की मान्यता अपने बेटे से चाहिए तो पंजीकरण कराना चाहिए, और अगर आप बाप हो और दुनिया को आप मान्यता देते हो, अपने सारे बच्चों को मान्यता देते हो, तो फिर आप पंजीकरण करोगे लोगों का, लोग आपका पंजीकरण नहीं करेंगे। अगर मेरे किसी वक्तव्य में कोई भूल चूक हुई हो तो संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।